कोल्ड ड्रिंक का बंटवारा बराबर होना चाहिए। जब फ्रूटी अपन पीते हैं ना तो वो जो लास्ट वाली ड्रॉप पीने का मजा होता है ना, वो एक अलग ही होता है, फिर भी एक ड्रॉप अंदर रह जाती है। तो चलिए न्यूक्लियस में भी कुछ ना कुछ ऐसा ही इधर उधर रहने वाला है और वो उसकी स्टेबिलिटी को डिसाइड करता है। न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी पर बात करेंगे, न्यूमेरिकल करेंगे और इस बार Binding Energy per Nucleon जिसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्यों बात करी थी बाबा जी ने फ्रूटी की? उसका कारण यह है कि जैसे ये मेरे पास बहुत सारे ग्लास हैं और मैंने कहा इन सब ग्लास का पानी एक ग्लास में डाल दो, तो क्या जितना भी वाटर इनमें ग्लासेस में था इसमें आ गया क्या? आप कहोगे हाँ बाबा जी आ गया। जैसे फ्रूटी खाली हो गई पूरी, फिर भी एक बूंद रह गई ना अंदर, वैसे ही यहां पर भी इनकी वॉल से कुछ ना कुछ पानी की ड्रॉप, एक ड्रॉप, छोटी सा पानी की ड्रॉप तो रह जाएगी। तो अगर आप यहां देखो तो जो टोटल अमाउंट ऑफ वाटर है और जो इन सब में इंडिविजुअली था वो थोड़ा सा कम हो गया। ये हमारे पास एक लॉस है। और जब हम न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो यहां पर भी अपन बात करते हैं एक ऐसे ही टर्म की जिसे अपन कहते हैं Mass defect. अब आया समझ? एक ऐसे ही टर्म की बात करते हैं जिसे अपन कहते हैं Mass defect. Mass defect होता क्या है यार? न्यूक्लियस है मेरे पास, न्यूक्लियस के अंदर क्या है? प्रोटॉन है। न्यूक्लियस के अंदर क्या है? न्यूट्रॉन है। अब न्यूट्रॉन और प्रोटॉन से मिलकर वो न्यूक्लियस तो बना है। सपोज करिए हीलियम की बात करते हैं, दो प्रोटॉन है, दो न्यूट्रॉन है। अब आपने उनसे मिलकर हीलियम को बनाया, हीलियम के न्यूक्लियस को बनाया, तो जो मास होना चाहिए वो दो प्रोटॉन प्लस दो न्यूट्रॉन के मास के बराबर होना चाहिए था ना हीलियम के न्यूक्लियस का। मगर हमने देखा कि वो मास थोड़ा सा कम है और ये जो लॉस इन मास है ना, ये आइंस्टाइन बाबा की वो एनर्जी मास इक्विवेलेंस जिसकी चर्चा सब करते हैं, पता किसी को हो या ना हो, तो E is equal to delta M C square. तो उन्होंने ये कहा कि ये जो Mass defect हो रहा है, आपके पास जो मास का लॉस हो रहा है, ये एनर्जी के फॉर्म में फुर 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 उड़ जाएगा। और ये जो उड़ जाएगा ना, ये एनर्जी के बारे में अपन बाद में बात करेंगे, मगर जब किसी न्यूक्लियस को बनाया जाता है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल से या बनता है वो, तो मास जो एक्चुअल आना चाहिए वो नहीं आता, ऑब्जर्व्ड मास कुछ और आता है। और ये जो मास का हमारे पास डिफरेंस होता है इसे ही हम कहते हैं Mass defect. So basically the difference in mass of a nucleus and its constituent is known as Mass defect. तो इसे अपन कहते हैं Mass defect. अब Mass defect निकालना है तो कैसे निकालोगे भाई? प्रोटॉन का नंबर निकालो, उसको एक प्रोटॉन के मास से मल्टीप्लाई कर दो। न्यूट्रॉन का नंबर निकालो, उसको न्यूट्रॉन के मास से मल्टीप्लाई कर दो। तो न्यूट्रॉन का नंबर क्या है अपने पास? ए माइनस जेड, उसको मास ऑफ न्यूट्रॉन से मल्टीप्लाई कर दिया। प्रोटॉन का नंबर क्या है अपने पास? जेड, उसको मास ऑफ प्रोटॉन से अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया। ये तो कैलकुलेटेड मास आ गया। और एक्चुअल मास जो आपने निकाला है किसका? न्यूक्लियस का, वो क्या आया? ऑब्जर्व्ड मास है ना, अपने पास जो भी न्यूक्लियस का आया। तो इन दोनों को जब अपन माइनस कर देंगे तो वो कहलाएगा आपके पास Mass defect. और जो ये Mass defect होता है यही एनर्जी के फॉर्म में फुर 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 करके उड़ जाता है। और जितना ज्यादा Mass defect होगा हमारी स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि बचेगी एनर्जी कम। मैं हमेशा कहता हूं भाई, क्या हुआ ना, अपन के सर पे गिरा एक फ्लावर पॉट, अपन गए गुस्से में, अपन ने कहा आज तो फोड़ देंगे जिसने गिराया इसको। दौड़ते भागते गए अपन छत पर, छत पर गेट खोला गुस्से में, आज तो मुंह तोड़ देंगे अपन उसका। सामने खड़े हुए थे खली, क्यों बे कैसे अंदर आया तू? अरे साहब आपका गमला वापस करने आया था। एनर्जी कम हो गई क्योंकि सामने वाले की ज्यादा थी तो स्टेबिलिटी इनकी बढ़ गई, नीचे तो फुरफुर करके उचक रहे थे ये। तो जब भी, और जब बीमार होते हो तुम तो क्या करते हो, तुम अपने पलंग पे पड़े रहते हो ना, एनर्जी डाउन है, अरे मम्मी, ऐसा ही होता है ना। एनर्जी कम स्टेबिलिटी ज्यादा, एनर्जी ज्यादा स्टेबिलिटी कम। अब चली गई ना तो भैया जब एनर्जी चली गई तो अपन स्टेबल हो गए। जेब में रखे हुए हैं एक लाख रुपए और किसी को कोई पूछना नहीं है, खर्चा करने से कोई रोक नहीं सकता, किसी ने कोई पूछेगा ही नहीं। अपन इधर उधर इधर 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 इधर, मम्मी आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है। एनर्जी ज्यादा है ना जेब में, एनर्जी ज्यादा है तो स्टेबिलिटी तो आ ही नहीं सकती। और जैसे ही खर्च हुए अब क्या घर ही पहुंचना है अपन को, अब क्या है। सो इसीलिए एनर्जी ज्यादा स्टेबिलिटी कम, स्टेबिलिटी चाहिए तो एनर्जी को कम करो, Mass defect को बढ़ाओ। जितना ज्यादा Mass defect होगा उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। और ये तो बहुत सिंपल था, मास निकालो, ऑब्जर्व से कैलकुलेट करके माइनस कर दो, ठीक है। अब इसके बाद अपने पास जो भाई साहब पिक्चर में आता है वो आती है अपने पास Binding Energy. Binding Energy क्या होती है? न्यूक्लियस है, ठीक है। अब न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, एक राज की बात तो मैं बता देता हूं। एक्चुअली न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा होता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा होता है, और इसकी वजह से एक फोर्स बनता है जिसे अपन बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स। तो मेसॉन ने यह प्रिंसिपल दिया था कि एक पार्टिकल है जिसे अपन बोलते हैं pi meson. Pi meson particle proton को न्यूट्रॉन बनाता है, न्यूट्रॉन को प्रोटॉन बनाता है, और इसकी वजह से यह ओरिजिन है किसका, न्यूक्लियर फोर्स का। नहीं तो प्रोटॉन तो गया था, निकल गया था, दो प्रोटॉन दो पॉजिटिव खत्म, एक तुम एक इधर, रिपेल करके बाहर। कहां से आया ये, जोड़ के कौन रखा हुआ है? मगर ये थ्योरी अपने सिलेबस में नहीं है इसलिए उस पर ज्यादा बात नहीं कर रहा मैं तुमसे। मगर हां, अब अपन करते हैं Binding Energy की बात। Binding Energy ये कहता है कि न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन भी बैठा है, न्यूट्रॉन भी बैठा हुआ है, दोनों बैठे हुए हैं। हाँ ठीक है भाई, दोनों बैठे हैं। तो अगर आपको बाइंडिंग मतलब ये बंद कर बैठे हुए ना ऐसे, अगर आप इसको एनर्जी दो और जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है उनको लेके चले जाओ इनफाइनाइट डिस्टेंस अपार्ट, मतलब उस न्यूक्लियस को तोड़ दो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स में और उनको बहुत दूर दूर कर दो ताकि उनके बीच में कोई भी फोर्स ना लगे, वो जो एनर्जी होती है वो कहलाती है उसकी binding energy. The binding energy is required to break a nuclei into its constituent proton and neutron. A system of separated nucleons has a greater mass The binding energy is, <clears throat> फिर से, The binding energy is the energy required to break a nuclei into its constituent protons and neutrons or constituent particles and place them in finite distance apart. ये कहलाती है Binding Energy. Binding Energy निकाली कैसे जाएगी? तो Binding Energy को निकालने के लिए कुछ नहीं करना तुम्हें, Mass defect, आइंस्टाइन साहब प्रभु प्रकट हो, delta M into C square, E is equal to M C square. इसमें ये हो गया डेल्टा एम, ये हो गया सी स्क्वायर। चाहो तो डेल्टा एम की वैल्यू रख दो, दैट्स इट, और कुछ करने की कोई आवश्यकता नहीं है, मगर थोड़ी सी आवश्यकता है और वो मैं तुमको बताता हूं। देखो क्या है अपने पास, जब Binding Energy की अपन बात कर रहे होते हैं तो यहां पर आपके पास जो फॉर्मूला है इसमें delta M into C square है, ये आपका आंसर आता है जूल में। मगर हम लोगों को जो मास पता होता है वो यूनिफाइड मास होता है और हमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आंसर चाहिए, इसीलिए अपन लोग क्या करते हैं दोस्तों, Binding Energy का जो फॉर्मूला है इसको पहले से ही कैलकुलेट करके बैठ जाते हैं और वो होता है 931.5 into delta M in mega electron volt. यानी कि Binding Energy का जो फॉर्मूला है वो होता है 931.5 delta M in mega electron volt. बिठा लो, जितनी ज्यादा ब्रेक करने के लिए एनर्जी चाहिए, Binding Energy जितनी ज्यादा, स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा। और लास्ट टाइम सिलेबस में जो भाई साहब नहीं थे ना, उनके बारे में भी अब अपन को बात करनी है और वो है Binding Energy per nucleon. ये लास्ट टाइम सिलेबस में नहीं थे, इस बार आए हैं, और अगर आए हैं तो पेपर में आने के चांसेस भी इनके बहुत ज्यादा हैं। Binding Energy per nucleon क्या कहता है? Binding Energy per nucleon, binding energy divided by mass number या नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स। जब हमने इसको डिवाइड किया तो यहां पर हमको मिलता है एक ग्राफ, और वो बहुत काम का ग्राफ है दोस्तों। ये जो ग्राफ है अपने पास, यहां पर आपको कुछ ऐसे पीक्स देखने मिलते हैं, ऐसे, and then it is going like this. ये जो पीक होते हैं अपने पास, पहला पीक होता है किस चीज का? हीलियम का। दूसरा पीक होता है अपने पास कार्बन का। तीसरा पीक होता है अपने पास ऑक्सीजन का। मैंने डॉट्स बना के रखे थे, बट मैं वहां पर अब तुमको पीक बना के दिखा रहा हूं क्योंकि तुम्हारी बुक्स में तुमको पीक दिखेंगे। तो तुम बोलोगे बाबा जी हमारे में डॉट्स नहीं, हमारे में तो पीक बने हुए थे, तो पीक बना लो, कोई दिक्कत नहीं। सो ये आपके पास क्या है? हीलियम, कार्बन, ऑक्सीजन। ये क्या, ये क्या बताना चाह रहा है? ये ग्राफ है जब आपने हर एक की Binding Energy per nucleon निकाली, तो जब आपने सबकी Binding Energy per nucleon निकाली तो उस बेसिस पर आपके पास जो ग्राफ बना वो ग्राफ कुछ इस तरह का बनेगा। और जो हाईएस्ट होगा ये ऊपर बैठा हुआ है, ये अपने पास जो सबसे टॉप मोस्ट बैठा होता है ना, ये होता है आयरन। आयरन की Binding Energy per nucleon सबसे ज्यादा होती है। यहां पर अपने पास हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम सारे एलिमेंट्स बैठे हुए हैं, मगर हीलियम की Binding Energy per nucleon ज्यादा होती है क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। कार्बन की भी अपने नेबरिंग से ज्यादा होती है, ऑक्सीजन की भी अपने नेबरिंग से ज्यादा होती है क्योंकि ये ज्यादा स्टेबल होते हैं। अब यहां से एक चीज और निकल कर आती है, अगर आपके पास Binding Energy per nucleon कम है तो वो कम स्टेबल है, अगर कम स्टेबल है तो वो स्टेबल होना चाहता है, इसीलिए लाइटर Nuclei जो है जब वो फ्यूज हो जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं, यानी Nuclear Fusion जो अपन पढ़ने वाले हैं अभी, Nuclear Fusion की फिनोमिना होगी तो वो क्या बनाएंगे, एक हैवी Nuclei, मतलब यहां कहीं थे, कम थी उनकी एनर्जी, अब बढ़ गई। तो इसीलिए यही तो सब चाहते हैं कि Binding Energy per Nucleon बढ़ जाए ताकि स्टेबिलिटी बढ़ जाए। तो फ्यूजन जो है वो स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए होता है। और जैसे यहां पर, यहां पर कौन है पता है, यहां पर बैठे हुआ है यूरेनियम। यूरेनियम को क्या करना है, यूरेनियम को अपनी Binding Energy per Nucleon बढ़ानी है, बढ़ानी है तो एटॉमिक मास कम करना है। अब ऐसे तो कम होगा नहीं, तो इसीलिए वो स्प्लिट हो जाता है जब उस पर न्यूट्रॉन गिरता है, तो उसे बोलते हैं Nuclear Fission. तो Nuclear Fission की फिनोमेना में जब वो स्प्लिट होते हैं और लाइटर Nuclei बनाते हैं तो भी Binding Energy per Nucleon बढ़ जाती है, यानी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। अब इस ग्राफ से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं ये सब आपको नोट्स में यहां पर मिल जाएंगे, मतलब एवरीथिंग is there, सारे की पॉइंट्स कि किस मास नंबर से किस मास नंबर में ज्यादा स्टेबल होता है, कहां से ये चांसेस फिशन के ज्यादा होते हैं, फ्यूजन के ज्यादा होते हैं, सब आपको नोट्स में नीचे मिल जाएगा। बिल्कुल टेंशन मत लो, एक बार जो मैंने समझाया है इस चीज को आप बस रीड कर लेना तो आपका काम हो जाएगा। अब यहां पर अपने पास आ गया एक क्वेश्चन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को Binding Energy, Binding Energy per Nucleon और Mass defect सब कुछ इस क्वेश्चन के अंदर तुम्हें निकलवा दूंगा। देखो जरा, अगर अपन यहां पर देखें तो ये मुझे क्या दिया था, एक नियॉन, नियॉन का ऑब्जर्व्ड मास दे रखा है, ये ऑब्जर्व्ड मास है। इसके बाद मुझे न्यूट्रॉन का मास दे रखा है, मुझे प्रोटॉन का मास दे रखा है। मुझसे कहा गया कि Mass defect निकालो और Binding Energy per Nucleon निकालो। अच्छा, दोनों चीजें निकाल देते हैं। तो Mass defect निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा तुमको, सबसे पहले तुमको कैलकुलेट करना पड़ेगा कैलकुलेटेड मास। कैलकुलेटेड मास क्या होता है, number of neutrons into mass of neutron, number of protons into mass of proton, number of neutrons A minus Z, A कितना है अपने पास 20, Z कितना है 10, 20 माइनस 10 इंटू मास ऑफ न्यूट्रॉन ये आ गया, मास ऑफ प्रोटॉन ये आ गया, इंटू नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। अब जब आप इनको ऐड कर देंगे तो ये जो आपके सामने आ रहा है ये है आपका कैलकुलेटेड मास। कैलकुलेटेड मास को आपने ऑब्जर्व्ड मास से माइनस कर दिया तो जो आंसर आया वो ये आया। अब मुझसे कोई कह रहा था कि इनको करने के लिए तो कैलकुलेटर की जरूरत है, कैलकुलेटर की जरूरत नहीं है, प्लस माइनस है, सिंपल प्लस माइनस। पीछे कैमरा वाला हंस रहा है, है ना, वो इसलिए हंस रहा है क्योंकि वही बोल रहा था ऐसा, बट ये सिंपल प्लस माइनस है, कर लेना। वो आलसी है मगर आप आलसी बिल्कुल मत बनना। और यहां पर ये इसके पीछे के जितने भी पॉइंट्स हैं ना, इनको छोड़ना मत, अगर छोड़ दोगे तो तुम्हारे नंबर कम हो जाएंगे, क्योंकि इसमें ना ये छोटी छोटी सी चीजों की ही तो वैल्यू है, क्योंकि Mass defect पिद्दू सा होता है।
अब आ जाओ जरा जल्दी से, Mass defect निकाल दिया। Mass defect के बाद Binding Energy, Binding Energy का फॉर्मूला होता है 931.5 into delta M in mega electron volt. Multiply कर दो, मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आंसर आ गया। ये आपके पास मिला मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में Binding Energy. Binding Energy को डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ Nucleon से तो आपको मिलेगा Binding Energy per Nucleon. ये अच्छा खासा स्टेबल है, 8.03 अच्छी है Binding Energy per Nucleon. सो ये आ गया आपके पास Mass defect, ये आ गई आपके पास Binding Energy. तो अब न्यूमेरिकल के बाद वापस आ जाते हैं अपन और इस चैप्टर को अब एक फिनिशिंग टच देने की जरूरत बची है और अब दो फिनोमिनास बची हैं, Nuclear Fission and Nuclear Fusion. बिल्कुल शॉर्ट में वो सारी चीजें बता दूँगा जिसकी जरूरत है आपको। Nuclear Fission, Nuclear Fission क्या होता है? फिशन में एक हैवी Nuclei होता है, यूरेनियम 235 या प्लूटोनियम 239 टाइप का, उसके ऊपर बम्बार्डिंग की जाती है। किसकी? उसके ऊपर बम्बार्डिंग की जाती है न्यूट्रॉन टाइप के पार्टिकल की, और जैसे ही बम्बार्डिंग करते हैं वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। वो पानी की एक बूंद को देखा है, वो जो सरफेस पे दीवार पर ऐसे तैर रही होती है और अब गिरने वाली, अब गिरने वाली, अब गिरने वाली है, बट गिरती नहीं है, मगर जैसे ही एक और दूसरी बूंद आकर उस पर चिपकती है वो फट से नीचे गिर जाती है। वैसे ही हालत होती है यूरेनियम 235 की। वो जो न्यूक्लियस है वो अनस्टेबल है, मगर अभी ब्रेक नहीं होने वाला। जैसे ही न्यूट्रॉन आया तो उसका मास अब इतना बढ़ गया और इतना ज्यादा अनस्टेबल हो गए उसके अंदर के फोर्सेस, क्या वो स्प्लिट हो जाएगा। जब वो ब्रेक होगा तो आपको लाइटर Nuclei देगा और साथ में एनर्जी देगा आपको, और वो जो फिनोमिना है वो फिनोमिना अपन के लिए कहलाती है Nuclear Fission. So Nuclear Fission और रिएक्शन, तो यूरेनियम 235 इसके ऊपर न्यूट्रॉन की बम्बार्डिंग हुई, इसने हमें बैरियम और क्रिप्टॉन ये दो लाइटर Nuclei दिए, प्लस यहां से निकला अपने पास न्यूट्रॉन और यहां से निकली अपने पास एनर्जी। तो ये जो फिनोमिना है अपने पास, जब इसमें एक बड़े भाई साहब जो हैं वो छोटे छोटे पिद्दू पिद्दू से पार्ट में स्प्लिट हो जाते हैं, इस फिनोमिना को अपन कहते हैं Nuclear Fission. और मैंने आपको बता दी इसकी रिएक्शन भी, बस इसको दिमाग में बैठा लो, काम हो जाएगा। इसके बाद अपने पास जो नेक्स्ट आता है दोस्तों वो आता है Nuclear Fusion. Nuclear Fusion की जब अपन बात करें तो यहां पर रिएक्शन भी पता होना चाहिए अपन को, और फ्यूजन क्या बोलता है। फ्यूजन अपन गानों में सुनते हैं ना, फ्यूजन क्या होता है, दो गानों को मिला दिया तो बोला कि यार फ्यूजन हो गया यार ये तो। तो फ्यूजन मतलब क्या, जब आप कंबाइन करने की बातें करोगे, मगर दिक्कत यह है कि यहां तो वर्ल्ड का, वर्ल्ड क्या यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स काम कर रहा है ना, न्यूक्लियर फोर्स। दो न्यूक्लियस को कैसे चिपकाओगे जब इतना स्ट्रॉन्ग फोर्स काम कर रहा है। तो इसीलिए यहां पर अपन को चाहिए पड़ता है बहुत हाई टेम्परेचर, और उस हाई टेम्परेचर में क्या होता है, वो जो स्मॉल Nuclei होते हैं ना वो आपस में आते हैं, मगर अब क्या है उनके पास इतनी एनर्जी हो चुकी है कि ये रिपल्शन काम नहीं कर पाएगा, चिपक जाएँगे और फ्यूज हो जाएँगे। सो यहां पर वही होने वाला है। When Two lighter nuclei fuse together to form a heavy nuclei, then the phenomena is called nuclear fusion. इसके लिए बहुत हाई टेम्परेचर की जरूरत हमको पड़ती है, ठीक है। बेसिकली हाइड्रोजन बॉम्ब का जो बेस होता है ना वो यही है। हमने जो अभी पढ़ा Nuclear Fission, वो एटॉम बॉम्ब, मतलब हिरोशिमा नागासाकी, पाकिस्तान अपन को बोलता रहता है कि भाई आपके यहाँ पे परमाणु बम गिरा देंगे, है ना। नॉर्थ कोरिया अमेरिका से बोलता है तुम्हारे यहाँ परमाणु बम गिरा देंगे, इंडिया भी बोलता है, सारी कंट्रीज जो आपस में एक दूसरे को धमकी देती रहती है ना, जो ये, ये एटम बम की, ऐसे आसान नहीं होता यार, है ना। मगर फिशन बहुत खतरनाक है, फ्यूजन तो उसके भी पापा हैं। मतलब अगर मैं इमेजिन करूं कि एक छोटे से एरिया को एक फिशन बॉम्ब, एटॉमिक बॉम्ब उड़ा रहा है, तो उससे 10 गुना 20 गुना बड़े एरिया को फ्यूजन जो है, हाइड्रोजन बॉम्ब जो है वो साफ कर देगा, है ना। सो इसीलिए it is very dangerous, very dangerous. भगवान से प्रार्थना की जानी चाहिए कि कभी ये हो ही ना। सो फोर वन एच वन मतलब कि अपने पास हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के ऐसे पार्टिकल्स जो है, ये रिएक्शन होती है एक लंबी चौड़ी, मैं आपको दिखाता हूं वो रिएक्शन, है ना। आप वैसे वो वाली रिएक्शन लिखोगे तो भी काम चल जाएगा। हाइड्रोजन के जो अपने पास Nuclei है ये आपस में कंबाइन होंगे, ये बनाया ड्यूटीरियम, ड्यूटीरियम फिर कंबाइन होता है हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन फिर कंबाइन होंगे ये ड्यूटीरियम, और फिर ये हीलियम में फ्यूज होगा। इस तरह से ये फ्यूजन की रिएक्शन होती है। मैं आपसे ये बिल्कुल नहीं कहूंगा कि इसको याद करो, मैं तो आपसे कहूंगा कि ये सिंपल बेसिक इक्वेशन दे रहा हूं आपको कि भैया ये हाइड्रोजन थे, ये फोर कंबाइन हुए और इन्होंने अपन को दे दिया हीलियम, ये अपने पास फ्यूजन की रिएक्शन है। दैट्स इट, कहानी खत्म, पैसा हजम। लाइटर Nuclei को कंबाइन कर दो, बना दो बड़ा फ्यूजन, बड़े वाले को तोड़ दो, छोटे छोटे में एनर्जी को बाहर निकाल दो, फिशन। सो यहां पर खत्म हो गया आपका Nuclei. मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, मगर लाइक शेयर सब्सक्राइब करना गलती से भी मत भूलना। और अगर PHYSICS BABA के ऐप पर नहीं आए हो तो आ जाओ, क्योंकि इस बार मार्क्स क्या, मार्क्स के पापा को भी आना पड़ेगा। जय हो।